नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप? आशा है कुशल मंगल होंगे दोस्तों। ये आप देख रहे हैं हम अपने फार्म पर हैं बीच में और फसल आप देख ही रहे होंगे। और आज मंडियों के भाव नहीं बता पाए थे क्योंकि बहुत सारे किसान भाइयों का अब मंडियों के भाव में इंटरेस्ट भी नहीं बचा है। और यहाँ पर हम पूरे फसल का निरीक्षण कर रहे हैं, अभी आपको भी दिखाते हैं। तो ऐसा तो कोई नहीं लग रहा कि कोई भी रोगी पौधा हो। हाँ, कहीं कहीं कुछ जगह पर हो सकता है माइक्रोन्यूट्रेंट्स की कमी रही हो, उसकी वजह से एक आध पौधा कहीं कहीं पीला दिखाई देता है एक आध जगह पर, थोड़े से स्थान पर। बाकी सब ठीक है और किसी प्रकार का कोई रोग तो है नहीं। आ, लेकिन आज हम कहाँ कहाँ रोग आए हैं, किस किस क्षेत्र में, उसकी भी बात करेंगे। और अभी मैं आपको थोड़ा सा जल्दी ही भाव भी बता देता हूँ किन किन मंडियों में क्या क्या रेट है आज के आलू के भाव। तो आइए शुरू करते हैं। मैं हूं आपका डॉक्टर के के भारद्वाज और आप देख रहे हैं BRIJRAJ KRISHI FARM YouTube channel दोस्तों। तो सबसे पहले आज हम दिल्ली आज़ादपुर मंडी की बात करें तो दोस्तों आज कुछ आवक तो थमी है दिल्ली आज़ादपुर में। आज तारीख की बात करें, तारीख नहीं बताई, आज तारीख है 26 दिसंबर 2023 और दिन है मंगलवार। और आज दोस्तों कल की 138 के मुकाबले आज जो ताज़ा गाड़ी हैं वो केवल 55 हैं। कल बच गई थी चौवन बैलेंस। तो इस बैलेंस को देखते हुए बहुत सारे किसान भाइयों ने निर्णय लिया कि कम से कम जो है मंडियों की तरफ रुख किया जाए इस समय। और मैं बिल्कुल बहुत बढ़िया किया किसान भाइयों। और जो आज टोटल गाड़ी कल की चौवन मिला करके और आज की पचपन एक सौ नौ रही। और जो रेटों की बात करें तो दोस्तों इस बार अब बढ़िया बात यह है कि अब स्टोर से आलू अब नहीं आ रहा है मंडी में। आज बिल्कुल कोई गाड़ी नहीं थी, चिप्सोना की सात गाड़ी थी जिसके रेट वही 600-700 बढ़िया जो सॉलिड है अच्छा है और लूज है उसके जो है पाँच सौ चार सौ पाँच सौ के रेट हैं। वहीं सूर्या की बात करें तो बढ़िया आलू डिमांड 700-800 और लूज है उसके रेट 600 से 650 के हैं। और अब बात करें एलआर की तो आज एलआर की भी यहाँ छः गाड़ियाँ थी नई की। पंजाब की गाड़ी थी टोटल दोस्तों 45, जिसमें 19 कल की बैलेंस बच गई थी। अगर रेट की बात करें दोस्तों तो रेट वही 350 से लेकर के 360-70 तक बढ़िया आलू के और हल्का 290 से लेकर के 300 तक भी बिक्री हुआ है। वहीं संभल की बात करें तो संभल की जो ताज़ा गाड़ियां हैं वो छब्बीस थी और 20 कर की बैलेंस थी, इस तरह से 46 गाड़ियां। रेटों की बात करें तो 370 से 410, 420 के रेट में आज वहाँ पे बिका है। ये दोस्तों बिक्री के भाव हैं। अब बात करते हैं फर्रुखाबाद के सातनपुर मंडी की। आज यहाँ 100 से 125 गाड़ियों की आवक रही, छोटी बड़ी ट्रैक्टर ट्रॉली की, और बिक्री बहुत अच्छी थी। सफ़ेद आलू के रेट पाँच सौ इक्यावन, छः सौ पैंतालीस, छः सौ पचास, छः सौ बासठ तक के रहे और हल्का आलू चार सौ इक्यानवे से पाँच सौ तक बिका दोस्तों। वहीं बात करें दोस्तों अधिकतर आलू जो बिका है वो 525 से 575 के रेट में बिका है। और जो किसान रैक रेगुलर यहाँ से चलती है फर्रुखाबाद से पूर्वोत्तर के राज्यों की तरफ, ज़्यादातर आसाम जाती है, डिब्रूगढ़, आसाम और जो है जोरहाट और गुवाहाटी तक जाती है। उसके वो आज लदी है, उसका असर भी देखने को मिला, फटाफट बिक्री हो गई यहाँ पर। और वो ये रेगुलर रैक है, ज़्यादा नहीं होती है, पाँच हज़ार पैकेट, साढ़े पाँच हज़ार पैकेट लेकर के जाती है। और आज फर्रुखाबाद मंडी में होंडा बिक्री बिल्कुल बंद रही। लाल आलू के रेट 800 से 860 रुपये क्विंटल तक के रहे दोस्तों। और वहीं बात सफ़ेद आलू की करें तो सफ़ेद आलू के जो रेट रहे वो है हमें पाँच सौ इक्यावन से लेकर के छः सौ पैंतालीस, छः सौ पचास, छः सौ बासठ रुपये क्विंटल के रेट हैं दोस्तों। ये आ, मैंने शायद गलत पहले बता दिया तो माफ़ करना। आ, और बात करें दोस्तों पंजाब और यूपी दोनों जगह से जो है लोडिंग जो है बाहर की जो रैक की लोडिंग है वो चल रही है, ऑन डिमांड लोडिंग होती है। और ये फर्रुखाबाद वाली तो रेगुलर हर हफ्ते जाती है, रेगुलर लोडिंग है। और पंजाब की फसल तो बेहतर है, लेकिन वहाँ पर जो किसान भाइयों को सबसे ज़्यादा मार झेलनी पड़ी है वो ब्लाइट की है दोस्तों। अगैती और पिछैती दोनों तरह का झुलसा से जो है फसल लगभग बहुत सारे क्षेत्रफल में फसल को नुकसान हुआ है। लेकिन चूँकि वहाँ पर आलू मोटा हो चुका था तो बहुत ज़्यादा मात्रा में अब ये कह सकते हैं कि पके आलू की फसल पर नुकसान संभवतः है, लेकिन वहाँ ज़्यादातर बीज होता है, इसलिए आने वाले समय के भाव पर ये कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं डालेगा। और हाँ, उत्तर प्रदेश में अगर इसका प्रकोप बढ़ता है तो ये ज़रूर भविष्य के रेटों पर प्रभाव डालेगा, क्योंकि बंगाल की स्थिति पहले से ही बारिश के कारण कमज़ोर हो चुकी है। बंगाल और गुजरात दोनों ही, क्योंकि सर्वो सर्वाधिक उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश है, दूसरे नंबर पर बंगाल, फिर गुजरात और अन्य राज्य आते हैं। तो गुजरात में भी दिक्कत है, प्रोडक्शन कम होने की उम्मीद है। बंगाल में भी लेट बुवाई होगी या बुवाई में नुकसान हुआ था बारिश की वजह से, और उत्तर प्रदेश में झुलसा। उत्तर प्रदेश में अगर झुलसा की बात करें तो कई जगह पर है, इटावा, फर्रुखाबाद, आगरा, हरदोई में ब्लाइट का काफ़ी प्रकोप देखा गया। मथुरा में भी कहीं कहीं ब्लाइट का प्रकोप है, लेकिन मथुरा में बहुत ज़्यादा नहीं है। लेकिन अभी मैं आया हूँ तो मैंने देखा है अभी आपको उस खेत का भी दूसरे वीडियो में वो आपको मैं दिखाऊंगा, अलग अलग ब्लाइट का काफ़ी प्रकोप है। तो ये जो है निश्चित रूप से अगर ये बढ़ता है या, या इसके से आगे, ये तो भविष्य के गर्त में छुपा हुआ है कि किस तरह का प्रोडक्शन आएगा, लेकिन प्रोडक्शन पर फ़र्क ज़रूर पड़ेगा दोस्तों, क्वालिटी पर फ़र्क पड़ेगा। और उसकी बात भी अभी कहना कुछ भी जल्दबाजी होगी, लेकिन मैं आपको बता दूं, हाँ प्रभाव तो पड़ेगा ही। किसानों की कमर तो टूट रही है, किसानों को एक तो रेट नहीं मिलते, ऊपर से ये जो बीमारियां हैं वो सर्वाधिक खर्चा, आलू का जो बजट है वो सर्वाधिक ये अपनी फ़सल को बचाने पर आता है, इसके बारे में बता चुका हूँ। और दोस्तों, इसके बचाव के बारे में और उसके बारे में कई वीडियो में बता चुका हूँ, फिर से एक वीडियो में पूरा आपको कल तक दे दूँगा, तो उस पर भी आप बिल्कुल ध्यान रखें और किस तरह से आलू को फुलाना चाहिए, कौन सा रोग होता है, कौन सा रोग नहीं होता, उसकी भी मैं जानकारी आपको दे दूँगा। अब बात करें ठटिया मंडी की, तो आज यहाँ सफ़ेद आलू तीन सौ इकसठ के आसपास बिका, दस पाँच रुपये ऊपर नीचे हो जाता है। और वहीं लाल आलू चार सौ इकतालीस, चार सौ इक्यावन रुपये में बिका, पुखराज पाँच सौ इकतालीस से पाँच सौ इक्यावन में बिका है, पुखराज कंचन इसी के आसपास बिका है दोस्तों। नबीगंज मंडी में सफ़ेद आलू चार सौ एक से चार सौ ग्यारह, वहीं हल्का आलू तीन सौ इक्यावन, तीन सौ इकहत्तर और तीन सौ इक्यानवे तक बिका है। मैनपुरी के अंदर जो नबीगंज की मंडी पड़ती है दोस्तों, और यहाँ पर आवक की बात करें दस पंद्रह हज़ार पैकेट की आवक रही है। बात करें जयपुर की मंडी की, तो जयपुर में आज पचपन गाड़ियों की आवक रही और आठ से नौ रुपये किलो की बढ़िया आलू के रेट रहे, यही नए के हैं और यही पुराने के हैं। वहीं हल्का आलू छः से सात रुपये किलो में बिका है। कानपुर मंडी में पैंतालीस गाड़ियों की आवक है और सफ़ेद आलू तीन सौ बीस से तीन सौ साठ रुपये मन, वहीं लाल सिंदूरी आलू तीन सौ साठ से चार सौ रुपये मन। लखनऊ मंडी में आज एक रुपये के उछाल के साथ सफ़ेद नया आलू नौ से ग्यारह रुपये किलो बिका, वहीं हल्का आठ से ग्यारह दस रुपये किलो बिका, चिप्सोना दस से बारह रुपये किलो बिका और हल्का नौ से ग्यारह रुपये किलो बिका। वाराणसी मंडी में सफ़ेद नया आलू नौ से साढ़े नौ रुपये किलो, हल्का आठ से साढ़े आठ रुपये किलो बिका है। बात करें दोस्तों महाराष्ट्र की मुंबई की, तो यहाँ पर आज आवक जो रही है छब्बीस तारीख को उन्नीस सोलह से सत्रह हज़ार पैकेट की आवक है और जो आलू के रेट रहे हैं वो उनमें कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं रहा। यूपी का आलू बारह से चौदह रुपये किलो बिका है यहाँ पर और हल्का आलू दस से ग्यारह रुपये किलो बिका है। वहीं पुणे की बात करें तो पुणे में ज़रूर उछाल देखा गया आलू के रेटों में, दो रुपये किलो का उछाल है दोस्तों, पच्चीस गाड़ियों की आवक है और सोलह से अठारह रुपये किलो बढ़िया आलू बिका, हल्का चौदह से पंद्रह रुपये किलो। एमपी का ज्योति सत्रह से उन्नीस रुपये किलो, यहाँ पे एक रुपये का इसमें नए आलू में भी उछाल है और हल्का आलू पंद्रह से सत्तर रुपये किलो बिका है। वहीं मदुरई मंडी की बात करें तो मदुरई मंडी में भी दो रुपये किलो का उछाल है, अठारह से बाईस रुपये किलो बढ़िया आलू, हल्का सोलह से अठारह रुपये किलो। तिरछी मंडी बाईस से छब्बीस रुपये किलो, हल्का उन्नीस से इक्कीस रुपये किलो। चेन्नई मंडी में बीस से बाईस रुपये किलो दोस्तों, हल्का सोलह से अठारह रुपये किलो। कोलार का ज्योति बीस से बाईस रुपये किलो, नया आलू है दोस्तों, हल्का सोलह से अठारह रुपये किलो। मेट्टापालम मंडी में सफ़ेद गुजरात का नया आलू अठारह से बीस रुपये किलो, हल्का पंद्रह से अठारह रुपये किलो। कोलार का लाल आलू बाईस से चौबीस रुपये किलो, हल्का अठारह से बीस रुपये किलो। सब जगह एक एक रुपये का उछाल है इन मंडियों में। बेंगलोर की बात करें तो बेंगलोर में यूपी का आलू अठारह से उन्नीस रुपये किलो, यहाँ पे भी एक रुपये का उछाल है और हल्का आलू सोलह से सत्रह रुपये किलो और कर्नाटक का उन्नीस से इक्कीस रुपये किलो, हल्का सोलह से अठारह रुपये किलो और हल्का बारह से तेरह चौदह रुपये किलो तक के रेट से यहाँ पर बिका रहा है। हैदराबाद मंडी की बात करें तीन सौ दो आलू सत्रह से उन्नीस रुपये किलो, हल्का बारह से तेरह रुपये किलो, कुफरी मोहन चौदह से सोलह रुपये किलो, हल्का ग्यारह से तेरह रुपये किलो के रेट से यहाँ पर बिक रहा है। उन इंदौर मंडी में बीस से बाईस हज़ार पैकेट की आवक है और ज्योति आलू यहाँ बिक रहा है सात से ग्यारह रुपये किलो और एल आर बिक रहा है आठ से बारह रुपये किलो, पुखराज भी आठ से दस रुपये किलो के रेट से बिक रहा है, एक्स्ट्रा सुपर चौदह रुपये किलो तक की बिक्री है दोस्तों। तो ये थे दोस्तों आज के भाव। आशा है वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब आपको थोड़ा सा फसल का रुख करा देता हूँ दूसरे, ये आप फसल देख लीजिए हमारी।
इधर देख लीजिए दूसरे खेत में। और आपको ये बता दूँ कि कौन सा रोगी होता है। अब ये नीचे पीलापन आपको एक आध पत्ता ये दिख रहा होगा, ये ये पीला पत्ता जो है ये रोगी नहीं है, ये नीचे धूप नहीं मिली, इसको नीचे रह गया और ये पलट गया है। पहाड़ियाँ वगैरह यहाँ पर घूमती हैं, चक्कर लगाती हैं, तो उनके पैरों से कुचल जाता है, तो चोट खाए हुए पौधा भी इस तरह से लगता है जैसे रोगी हो, लेकिन वो रोगी नहीं होता। इसका आप ध्यान रखें। और एक अलग वीडियो में आपको स्पेशल ये सब चीज़ें बताऊँगा। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।